तो क्लास टेन की मैथ्स के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आप लोग को मैं आज के इस वीडियो में देने वाला हूँ। लेकिन उसके पहले एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जानो कि इस साल आप लोग को एनसीईआरटी के अंदर जो टोटल क्वेश्चन करना है Term 2 के अंदर जो कट चुका है उसको हटाने के बाद वो है टोटल आप लोग के 252 क्वेश्चन। हाँ, 252 क्वेश्चन याद कर लेना, अपने टीचर से जो भी शेखी मारनी मार लेना। तो 252 क्वेश्चन में जो आप लोग के अल्ट्रा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एनसीईआरटी के, वो सबके सब आप लोग को इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। और उसके पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज, मैं किसी बच्चे को ये नहीं कहूँगा कि आप एनसीईआरटी बिल्कुल मत पढ़ना, मैं किसी बच्चे को ये नहीं कहूँगा कि आप लोग को जो मैं क्वेश्चंस दे रहा हूँ उनको याद कर लो। भाई देखो, मैथ्स पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट पे चलता है। अगर आपने एनसीईआरटी को बिल्कुल ही नहीं पढ़ा, आप सोचो कि भाई जो क्वेश्चंस देख रहा हूँ उन्हीं को करके चले जाऊंगा, कैसे करोगे भाई? मैथ्स है, अगर ये इंग्लिश होती, साइंस होती, मैं मान लेता याद कर लिया क्वेश्चन, ठीक है। ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट पे चलता है। आप जो भी क्वेश्चन बता रहा हूँ उन पे 5 स्टार लगा लेना। जब भी आप लोग अपने एनसीईआरटी सॉल्व कर रहे हो उसमें से पेपर बन चुका है, बहुत बार बन चुका है, तो उन क्वेश्चंस को जरूर करना। ये तुम्हारा पक्का होना चाहिए कि पेपर में अगर वो क्वेश्चन आएंगे, डेफिनेटली आएंगे, तो वो क्वेश्चन छूटने नहीं चाहिए किसी भी कीमत पर। उसके अलावा एनसीईआरटी को अगर तुम कॉन्सेप्ट बिल्ड करने के लिए पढ़ रहे हो तो वो जरूरी है, इंपॉर्टेंट है। बिना कॉन्सेप्ट पे भाई मैथ्स चल ही नहीं सकती, ये बहुत जरूरी है, ठीक है। तो स्टार्ट करेंगे अपने सबसे पहले चैप्टर क्वाड्रेटिक इक्वेशन से।
तो हम लोग आ चुके हैं अपने सबसे पहले चैप्टर क्वाड्रेटिक इक्वेशन पे, जिसमें आप लोग के एक्सरसाइज 4.1 का जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है आप लोग का क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 का फर्स्ट और थर्ड वाला पार्ट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको आप लोग अच्छे से टिक कर लेना। बेसिक क्वेश्चन है, ज़्यादा हार्ड नहीं है, ठीक है। एक्सरसाइज 4.2 आप लोग का इसका जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है फर्स्ट का, सेकंड, थर्ड और फिफ्थ वाला पार्ट, और थर्ड और फोर्थ आप सभी लोग के जो तीसरा और चौथा क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट है। और जो आप लोग का दूसरा और छठा क्वेश्चन है वो आप लोग का सेम पैटर्न पे है और इजी क्वेश्चन है, ठीक है। मैं आप लोग को ये सब चीज बताते चल रहा हूँ, अगर नहीं सुना है फिर से समझा देता हूँ। जो आप लोग की एक्सरसाइज 4.2 का पहला क्वेश्चन है उसका दूसरा, तीसरा, पांचवा पार्ट होगा, वो इंपॉर्टेंट है। तीसरा और चौथा अलग अलग ये क्वेश्चन है, ये दो आप लोग के इंपॉर्टेंट है, जैसे आप ये दिख रहा है, ठीक है। और जो आप लोग का दूसरा और छठा है ये आप लोग के सेम पैटर्न पे है, मतलब इसके अंदर जो यूज हो रहा है ना, मतलब जो कॉन्सेप्ट है बिहाइंड द, वो दोनों सेम है और इजी है, इसको आप लोग कर लेना, ठीक है। 4.3 आप लोग के इसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आप लोग के दूसरे का दूसरा क्वेश्चन जो है उसके तीसरा और चौथा वाला पार्ट, थर्ड का आप लोग के पहले वाला पार्ट, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां। ये जो आप लोग यहाँ पे देख रहे हो सातवां, आठ, तीसरा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां ना, ये आप लोग का डिलीटेड है। हाँ, आप लोग कहोगे भैया ये डिलीटेड है, लेकिन मैं आप लोगों से कह रहा हूँ इसको कर लेना एक बार, हम्म कर लेना, क्योंकि सीबीएसई का किसी भी टाइप से कोई भरोसा नहीं। मेरे को यहाँ पे इस क्वेश्चन, इन क्वेश्चन का लग रहा है थोड़ा सा, तो इनको कर लेना, ठीक है। ये आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है, वरना तो अगर आप लोग देखो कि डिलीटेड हटाने के बाद तो दूसरे का दूसरा क्वेश्चन का तीसरा और चौथा वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है 4.3 से, इतना याद कर लेना।
एक्सरसाइज 4.4, इसका आप लोग का फर्स्ट क्वेश्चन का जो सेकंड वाला पार्ट है, सेकंड क्वेश्चन का सेकंड वाला पार्ट और फोर्थ वाला जो क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट है। अब आ चुके हैं अपने अगले चैप्टर अर्थमेटिक प्रोग्रेशन पे। एक्सरसाइज फाइव पॉइंट वन है, इसके आप लोग की जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का थर्ड और फोर्थ वाला पार्ट, दूसरा तीसरा आप लोग का कॉमन क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, इसको कर लेना। मैं इजी क्वेश्चन है, फर्स्ट वाला भी आपका इजी है और जो फर्स्ट और सेकंड और थर्ड है ये आप लोग के कॉन्सेप्ट को बिल्ड करेंगे। मैं एपी चैप्टर की एक खासियत बता दूं आप लोग को, एपी चैप्टर आप लोग का हर एक क्वेश्चन अपने दूसरे क्वेश्चन से लिंक करता है। अगर आप लोग को ए लिंक, ए निकालना, अगर कोई बच्चा ऐसा है जो सोच रहा है कि मैं सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टचिंग वाले जो है ना उन्हीं को करके चल जाऊं, ए अगर आपको ए, ए निकालना नहीं आता, आपको डी निकालना नहीं आता, आपको एन टर्म निकालना नहीं आता, सम ऑफ एन टर्म का फॉर्मूला नहीं पता आप लोगों को, तो यार देखो हो ही नहीं सकता। तो एपी के अंदर जो जो बता रहा हूँ क्वेश्चन ना वो सब एक दूसरे को लिंक करता है। अगर आप लोग इसको करते चलोगे तभी आप एपी चैप्टर को कंप्लीट कर सकते हो। तो अब आप देखो यहाँ पे फर्स्ट का थर्ड और फोर्थ वाला था, सेकंड और थर्ड आप लोग का कॉमन है, ठीक है। अब चौथा जो आप लोग का है, चौथा क्वेश्चन, उसके इलेवन से लेकर के फिफ्टीन तक आप लोग को जो पार्ट है उनको अच्छे से कर लेना है, ये इंपॉर्टेंट है। एक्सरसाइज 5.2, इसके आप लोग के 2 3 5 जो कि सेम पैटर्न पे हैं और इजी हैं उनको कर लेना है। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट है अल्ट्रा वाले वो ये क्वेश्चन है 6 7 12 13 14 16 17 18 20, इनमें भी आप लोग के सेम पैटर्न कहीं ना कहीं यूज होगा। एक बार अगर आपने कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ लिया, मैं जो ऊपर के क्वेश्चन आपको बताया ना 2 3 5, ये आप लोग के इस एक्सरसाइज के कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन है, उनको एक बार सिर्फ कॉन्सेप्ट को पकड़ने के लिए इजी क्वेश्चन है उनको समझ लो, जो मेन क्वेश्चन है उनको आप लोग के ऑटोमेटिक होते चले जाएंगे, ठीक है। 5.3 आप लोग का, इसके अंदर आप लोग का फर्स्ट का फर्स्ट और सेकंड का थर्ड, ये आप लोग का सेम पैटर्न के सारे वाले सारे पार्ट्स होंगे इसके, ठीक है। मैं आपको बता दूं फर्स्ट और सेकंड जो क्वेश्चन है ना आप लोग का, इन दोनों का ही जो थर्ड वाला पार्ट है वो आप लोगों को करना है, और दो, दोनों ही जो क्वेश्चन है ना उनके अंदर एक ही टाइप के क्वेश्चन है, तो आपको जो इंपॉर्टेंट वाले पार्ट है वो बता रहा हूँ, थर्ड वाला पार्ट जरूर कर लेना, फर्स्ट और सेकंड दोनों ही क्वेश्चन का। अब जो थर्ड है उसका सेकंड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ और सेवन्थ और एट, और पांचवा, छठा, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां, चौदहवां। पांचवें चैप्टर के अंदर आप लोग के ज़्यादा क्वेश्चन है, नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा है, क्योंकि ये आपस में बहुत ज़्यादा इंटर लिंक करते हैं, इसलिए मैं आपको बता दूं पांचवें चैप्टर के अंदर क्वेश्चन ज़्यादा है। इसके अलावा जितने भी चैप्टर उसके अंदर बहुत ही कम क्वेश्चन होंगे, ठीक है। 5.4 जो आप लोग का एक्सरसाइज है उसके अंदर आप लोग का क्वेश्चन नंबर 1 ही इंपॉर्टेंट है, इसके अलावा कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। एग्जाम्पल आप लोग के 3 5 6 7 8 11 12 14 और 15, और ज़्यादातर जो इंपॉर्टेंट है वो आप लोग के ये 11 12 14 15, इनको अच्छे से कर लेना। बेशक अगर आप लोग आगे वाला छोड़ भी देते हो लेकिन इनको मत मिस करना, बिल्कुल मिस मत करना। ये 11 12 14 15 ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं अपने एक ही जो चैप्टर एक लौता इसके अंदर एक्सरसाइज है वो है आप लोग का यहाँ पे some application of trigonometry, height and distance भी काफ़ी लोग कहते हैं, काफ़ी बच्चे कहते हैं। तो इसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टार्टिंग के फेज के तो आप लोग के एक, एकदम इजी क्वेश्चन है 2 6 8 9, ठीक है। लेकिन जो यहाँ पे 12 13 14 15 16, इन सारे क्वेश्चंस को आप लोग कर लेना। जो जो बताऊँ वो अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इन क्वेश्चन को बिल्कुल मिस मत करना, मैं आपको कह रहा हूँ, ठीक है। एग्जाम्पल 1 3 6 और 7 का लेना, बस आप लोग के लिए इनफ होगा।
सर्कल एक्सरसाइज 10.1, इसके अंदर आप लोग को 2 3 4 क्वेश्चन अच्छे से कर लेना है। 10.2, 2 3 5 7 8 9 11 12 और 13 आप लोग को अच्छे से कर लेना है। जो इंपॉर्टेंट है वही बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसलिए आप लोग को बता रहा हूँ। स्टार्टिंग वाले आप लोग के कॉन्सेप्ट वाले, बेशक अगर आप देखो एकदम एंड पे आ चुके हो ना तो आगे वाले थोड़े से स्किप कर देना, लेकिन जो पीछे वाले क्वेश्चन है उनको स्किप मत करना। मैं आप लोगों को अभी बता देता हूँ यहीं पे, ठीक है। जैसे 9 से लेकर के 11 12 13 इनको मिस मत करना। आगे वाले बेशक अगर बहुत ही कम टाइम है, मतलब रात का समय है, कल पेपर देने जाना है, इस टाइप का सीन हो गया है, तो एग्जाम्पल आप लोग के 2 और 3 और थ्योरम आप लोग को 10.1 और 10.2 अच्छे से करके जानी है। कंस्ट्रक्शन के अंदर आप लोग का 11.2 से 2 4 6 और 7 को अच्छे से कर लेना, ठीक है। और एक्सरसाइज 13.1 इसके अंदर आप लोग को यहाँ पे 4 5 7 8 और 9 अच्छे से कर लेना, जो कि आपके सरफेस एरिया वॉल्यूम वाले चैप्टर से है, 4 5 7 8 और 9। एक्सरसाइज 13.2 2 3 4 5 7 8 इनको अच्छे से कर लेना। 13.3 से आप लोग का 4 6 और 9 इंपॉर्टेंट है। 13.5 से आप लोग का 2 और चौथा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं एग्जाम्पल पे। एग्जाम्पल आप लोग का 2 3 4 6 और 7 इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आप लोग के स्टैटिस्टिक्स जो चैप्टर है उसके अंदर आप लोग के एक्सरसाइज 14.1 3 5 7 8 और 9 ये इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 14.2 से आप लोग का 2 3 4 और 6 इंपॉर्टेंट है और 14.3 से आप लोग का 2 3 5 6 और 7 इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और एग्जाम्पल की बात करें तो 1 4 5 6 7 और 8 आपका इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आप लोग के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो कंप्लीट होते हैं। जो एसएसटी के हुए, इंग्लिश के हुए, हिंदी के हुए, वो भी आप लोग को हमारे चैनल पे मिल रहे होंगे। ग्रामर मैं आप लोग को कंप्लीट कराऊंगा पूरी, टेंसेस, मॉडल्स, जितने भी चीज़ें हैं, लेटर वेटर सब कंप्लीट कराऊंगा, ठीक है। तो बिल्कुल टेंशन मत लो, आप लोग इन क्वेश्चंस को अच्छे से कर लेना। और ये क्वेश्चन अगर आपके पास बहुत ही कम टाइम है, जैसे आज रात बची है, कल आप लोगों का पेपर है, तो ये क्वेश्चंस को आप लोग करके ज़रूर जाना। एनसीईआरटी करने का टाइम नहीं है आप लोग के पास तो पूरी पूरी, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास टाइम है, मैं आप लोगों से हाथ जोड़ के विनती करूँगा पूरी एनसीईआरटी करके जाना। अगर आपके पास अभी टाइम है 1-2 महीने का या फिर 10 दिन का, उसको पूरी एनसीईआरटी करनी है। लेकिन अगर कल ही पेपर है उस कंडीशन में मैं आप लोगों को कह रहा हूँ कि इन क्वेश्चंस को करके जाना ज़रूर, आप लोग बहुत अच्छे मार्क को स्कोर करके आओगे, ठीक है। Thank you.